हेलो फ्रेंज वेलकम बैक तो मैं चैनल जोज ऑथेंटिक किचिन फ्रेंज आज हम बनाने वाले है जटपट टी टाइम स्नैक वो है मिर्ची के पकोड़े जी हाँ जो बिल्कुल भी तीखे नहीं है देखते हैं रेसिपी में कैसे बनाएंगे इस तरह की मिर्ची हम यूज करेंगे जो मार्केट में एजीली मिल जाएगी इसे हम डी सीट करकर कट कर देंगे देखिए इस तरह से मैंने बीच सारे निकाल लिये है इसे हम एक बार वाश कर लेंगे और अच्छी तरह से स्ट्रेंड कर लेंगे अब हम एक बाउल में बेसन ले लेंगे वन कप और उसमें पानी आड़ कर देंगे हाफ ग्लास अफ वाटर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे देखिए ये मिक्स हो चुका है अब हम इसमें डालेंगे एक चिप्टी हेंग और अड़ करेंगे एक पिंच सोडा अब नमक डाल देंगे स्वादा नुसार और सब अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे देखिए इसकी कंसिस्टेंसी इस तरह से होनी चाहिए अब हम मिर्च में नमक डाल कर उसे दस मिनिट तक साइड में रख देंगे आफ्टर 10 मिनिट्स हम ऑईल रख देंगे कड़ाई में गरम होने के लिए उसे चेक करेंगे देखिए तेल गरम हो चुका है अब हम फटा फट अपनी मिर्ची इसमें डाल देंगे इसे तब तक फ्राइ करेंगे जब तक ये ब्राउन नहीं हो जाते हम इसे मीडियम फ्लेम पर ही फ्राइ करेंगे देखिए ये ब्राउन हो गए है इसे निकाल लेंगे हम टिश्यू पेपर पर मैंने यहां सेकेंड बैच डाल दिया है पकोड़े का इसे भी अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राइ करेंगे ये रेडी हो गया है इसे भी निकाल लेंगे टिश्यू पेपर में और सर्फ करेंगे गर्मा गरम इसे चाय के साथ गर्मा गरम खाये बहुत ही मजा आ जाएगा